गाइस, बात करते हैं यूएसए के इलेक्शन के बारे में। हम इस वीडियो में बात करेंगे कि यूएसए का इलेक्शन किस तरीके से काम करता है, मतलब किस तरीके से वोट डाला जाता है और किस तरीके से वो लोग अपना प्रेसिडेंट चुनते हैं। इसका जो पूरा प्रोसेस है वो इंडियन इलेक्शन से एकदम डिफरेंस है। अगर हम बात करें, हम गूगल पे टाइप करते हैं यूएसए इलेक्शन 2020 लाइव, तो आपको कई सारी कैटेगरीज देखने को मिलेगी। जैसे कि एक कॉलम आ जाएगा प्रेसिडेंट के लिए, एक आ जाएगा सेनेट के लिए, एक आ जाएगा हाउस के लिए, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स। तो अब इन तीनों चीज़ों में क्या डिफरेंस है? एक्चुअली में आप ये कह सकते हो कि हम लोग जो वोट डालते हैं, हम लोग भी कई बार वोट डालते हैं। एक जब हम अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट चुनते हैं, दूसरा जब हम अपनी स्टेट गवर्नमेंट चुनते हैं, और तीसरा कुछ लोग जो है जो अपनी लोकल गवर्नमेंट चुनते हैं, जो हम कह सकते हैं म्यूनसिपैलिटी वगैरह टाइप के, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के, और कुछ लोग जो गांव में रहते हैं वो पंचायत चुनते हैं, और कुछ लोग जो एलिजिबल वोटर्स होते हैं कि वो राज्यसभा में भी वोट कर सकते हैं। तो आप यही समझ सकते हैं कि ऐसी ये सारी प्रोसेसेस एक साथ होती है यूएसए इलेक्शन में, मतलब वो लोग एक साथ तीन वोट डालते हैं। ऐसा भी देखने को मिलता है कि कुछ वोटर्स जो एक साथ तीन वोट तीन अलग अलग पार्टीज़ को भी वोट डालते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि यूएसए का प्रेसिडेंट कैसे चुना जाता है। आपने दो टर्म्स सुने होंगे, रेड स्टेट और ब्लू स्टेट। रेड स्टेट और ब्लू स्टेट क्या होता है? यूएसए के जो प्रोसेस है उसमें ऐसा होता है कि अगर हम बात करें यूएसए का सबसे बड़ा स्टेट कैलिफोर्निया, जिसकी पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस उतनी ही है जितनी उत्तर प्रदेश की इंडिया के अंदर। फॉर एग्जांपल कैलिफोर्निया के अंदर 55 इलेक्टोरल्स है, साढ़े पाँच करोड़ की आबादी है कैलिफोर्निया की। अब इलेक्टोरल्स का मतलब क्या होता है? अगर मान लीजिए इस कैलिफोर्निया में Joe Biden को वोट मिले 50.0001% और Donald Trump को वोट मिले 49.999%, भले ही डिफरेंस जो है वो 0.1% का कुछ डिफरेंस रहा हो या फिर हम कहते हैं 1% का डिफरेंस रहा हो, फिर भी वो कभी ये नहीं बोला जाएगा कि Donald Trump 1% से हारा या फिर Joe Biden 1% से जीता। कौन जीता तो वो ये बो-, ये नहीं बोलेगा Joe Biden 51% से वोट जीता, वो कहेंगे वो Joe Biden की तरफ पूरा 100% सपोर्ट जाएगा। यह होता है, यही रीज़न होता है कि जो डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन स्टेट्स है, जो टोटल 50 स्टेट्स है, वो बहुत सी स्टेट्स बटी हुई हैं कि जहाँ पे हमेशा डेमोक्रेट्स जीते या हमेशा रिपब्लिकन जीतते हैं। अगर आप जीत गए तो अगर आप 50% या 51% से जीते तो आपकी जीत होगी, तो आप पूरे 100% के मालिक, और अगर आप 1% से भी हार गए तो आप 0%, मतलब आपको फिर कुछ भी नहीं मिलेगा। तो यही रीज़न होता है कि जो कैलिफोर्निया या फिर हम कहें जितने भी कोस्टल स्टेट्स होते हैं वो हमेशा डेमोक्रेट्स के लिए रहते हैं, और जो बीच का पोर्शन रहता है मोस्टली ज़्यादातर स्टेट वो रिपब्लिकन के लिए रहते हैं।
अब वो ज़्यादातर होने के बावजूद भी वही सेम डिफरेंस आ जाता है कि कैलिफोर्निया या फिर जो बहुत से पॉपुलर स्टेट्स हैं वो डेमोक्रेट्स को वोट करते हैं। रीज़न होता है कि बहुत से जो डेमोक्रेट्स के स्टेट्स होते हैं उसमें रिपब्लिकन अपना प्रचार करना के बारे में भी नहीं सोचते, क्योंकि उन्हें अच्छी तरह पता है कि हमारा वोटर जब है नहीं तो हमें वोट देगा कौन। अगर मान लीजिए हम कल को एक परसेंट से भी जीते या एक परसेंट से भी हारे या हमने कुछ इलेक्टोरल्स जीत भी लिए, उसके बाद भी टोटल 55 इलेक्टोरल्स कैलिफोर्निया के वो सिर्फ Joe Biden के लिए वोट करेंगे, Joe Biden के लिए ही जाएंगे, गिने जाएंगे। अब जैसे कि बंगाल में एक एज अ लेबोरेटरी, नई लेबोरेटरी बीजेपी ने बंगाल को देखा। पॉलिटिकल एनालिसिस पहले से ही जानते थे और बाद में भी वो सब सही थे कि बीजेपी चाहे कितनी कोशिश कर ले फिर भी जो लार्जेस्ट पार्टी रहेगी बंगाल के अंदर वो टीएमसी रहेगी, ममता बनर्जी की पार्टी। अगर मान लीजिए वही सिस्टम यूएसए का इंडिया में भी होता तो चाहे बीजेपी कितनी प्रचार कर लेती फिर भी जो टोटल सीट्स थी वो ममता बनर्जी के खाते में ही काउंट होती। लेकिन ऐसा नहीं होता इंडिया में। इंडिया में पर सीट्स के हिसाब से पूरा कैलकुलेशन आपको प्रेजेंट किया जाता है। यूएसए में अगर मान लीजिए Donald Trump ने कैलिफोर्निया की 25 स्टेट जीती या फिर Joe Biden ने 30 जीती तो 25 और 30 के बीच में नहीं, वो टोटल 55 Joe Biden के नाम ही होंगी। अब आपने बहुत से टर्म सुनेंगे स्विंग स्टेट्स, 12 से 14 स्टेट्स जो होते हैं जो कभी कभार स्विंग शो करते हैं। जैसे इस इलेक्शन में 4 स्टेट्स थी जिन्होंने स्विंग शो किया था। अब जो स्टेट्स थी वो ये थी कुछ निवाडा, जॉर्जिया, अरिजोना, पेंसिल्वेनिया। अब इन स्टेट्स की वैल्यू आप वही समझ सकते हो जो मध्य प्रदेश, राजस्थान या छत्तीसगढ़ की। मतलब बीजेपी और कांग्रेस ये स्टेट्स किसके साथ चले जाए किसी को नहीं कह सकते। उसी तरह ये 4 स्टेट्स किसके साथ चले जाए वो किसी को ही नहीं कह सकता इस इलेक्शन में, क्योंकि 90% वोटिंग होने के बाद, मतलब नाइनटीन प-, 90% की वोटिंग काउंट होने के बाद भी ये डिसाइड, ये क्लियर नहीं हो पा रहा था कि कौन जीत रहा है। जो मार्जिन था वो इतना कम था। ये इसका रीज़न ये भी है कि इधर इस एरियाज में डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन्स दोनों की इक्वल वैल्यू है, मतलब उन दोनों वोटर्स की इक्वल वैल्यू है। यही रीज़न होता है कि इन स्विंग स्टेट्स में सबसे ज़्यादा प्रचार होता है, क्योंकि जो अब जो बीच के वोटर्स होते हैं या हम कहें साइलेंट वोटर्स, उन सबको खींचने की बात आती है। रिपब्लिकन्स का जो अच्छा खासा वोट बैंक है वो रूरल पॉपुलेशन में होता है, अच्छा होल्ड, और जो डेमोक्रेटिक्स होते हैं उनका अर्बन में होता है। अब सेनेट जो होते हैं यूएसए के अंदर टोटल 100 सेनेट्स है, जिसमें 2 सेनेट्स हर एक स्टेट को मिले क्योंकि 50 स्टेट्स हैं। यूएसए के इलेक्शन की काफ़ी कमियां हैं जो हम इंडियन इलेक्शन से कंपेयर करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो मुझे अच्छे लगे कि हाँ भाई यूएसए इलेक्शन में ये चीज़ें बेहतर है इंडियन इलेक्शन के मुकाबले। यूएसए के इलेक्शन और इंडियन इलेक्शन में जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो ये है कि यूएसए में आदमी अपना हेड ऑफ अ स्टेट मतलब अपना प्रेसिडेंट खुद चुन सकता है, लेकिन हम इंडिया में अब बहुत से लोग कहें कि हमने तो मोदी जी को जिताया या फिर हमने अपने प्राइम मिनिस्टर को चुना, लेकिन ऐसा नहीं होता, हम लोग अपना प्राइम मिनिस्टर नहीं चुन सकते। अब जैसे कि इंडियन इलेक्शन की बात करें तो इंडियन इलेक्शन में हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है वो उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी बनारस थी, वो वाराणसी से खड़े होते नरेंद्र मोदी, और तो जो सौभाग्य था अपने प्राइम मिनिस्टर को वोट देने का वो सिर्फ और सिर्फ बनारस के लोगों के हाथ में था। लेकिन अगर हम अपनी बात करें तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ एमपी चुनते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिस पार्टी के सबसे ज़्यादा चुने जाते हैं फिर वो डिसाइड करते हैं कि किस आदमी को प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए। लेकिन यूएसए में एक चीज़ होती है कि यूएसए में सारी स्टेट्स जो होती है, या फिर कैलिफोर्निया में जो बंदा रह रहा है, या कोई न्यूयॉर्क में, टेक्सास में, एरिजोना में, जॉर्जिया में, या फिर वो रह रहा है इंडियाना में, सब में एक चीज़ कॉमन होती है कि हर जगह का आदमी ट्रंप या बाइडन किसको वोट करना चाहता है वो चुन सकता है। लेकिन इसका डिफेक्ट देखने को भी मिलता है कि कई बार अगर मान लीजिए ट्रंप जिन स्टेट्स में जीता उन स्टेट्स में वो सिर्फ एक एक या दो दो परसेंट से जीता हो, लेकिन जिन स्टेट्स में वो हारा तो उधर काफ़ी मार्जिन से हारा हो। तो ऑब्वियसली ट्रंप के पास ज़्यादा इलेक्टोरल्स या वो ज़्यादा जीत गया, ज़्यादा इलेक्टोरल्स मिल गए जिसकी वजह से वो जीत गया। लेकिन अगर हम वोट की बात करते हैं तो फिर कई बार ये देखने को मिलता है कम होने के बाद भी जीत जाते हैं या वोट ज़्यादा होने के बाद भी हार जाते हैं। यही रीज़न था कि 2016 में हिलरी क्लिंटन जिनके 30 लाख वोट ज़्यादा थे Donald Trump से, वो 30 लाख वोट ज़्यादा होने के बावजूद भी हार गए और Donald Trump 30 लाख वोट कम होने के बावजूद भी जीत गया। बड़ा पॉइंट है जो मुझे अच्छा लगा यूएस इलेक्शन का कि यूएस इलेक्शन में बाय कि यूएस इलेक्शन में अगर मान लीजिए या तो आप ट्रंप को वोट देते या आप बाइडन को वोट देते हैं। अब इंडियन इलेक्शन की अगर हम बात करें, अब जैसे कि हमने मध्य प्रदेश में देखा तो कई सारे घोटाले खुलते गए या फिर जो गवर्नमेंट थे उनके फेलियर सामने आने लगे, जिसकी वजह से लोगों ने डिसाइड किया कि हमें गवर्नमेंट चेंज करनी चाहिए। तो लोगों ने बीजेपी की गवर्नमेंट हटा के और कांग्रेस की गवर्नमेंट बनाई। लेकिन बीजेपी में एक बार वो था कि किसी भी तरीके से वो सरकार बना लेते, तोड़ मड़ोड़ की जो राजनीति होती है कि इस ज्योतिरादित्य आदित्य सिंधिया को खींच लिया और कुछ नेताओं को खींच लिया, जिसकी वजह से बीजेपी ने अपनी गवर्नमेंट फिर से फॉर्म कर ली। हालांकि लोगों ने या पब्लिक ने कांग्रेस को वोट दिया था, वो चाहते थे कांग्रेस की गवर्नमेंट बने। ये सिस्टम अमेरिका में नहीं हो सकता क्योंकि उधर सिर्फ दो नाम के आधार पे वोट डलते हैं, प्रेसिडेंट या तो आप इसे चुनो या उसे चुनो। अब जो सबसे बड़ा रीज़न है कि हम सुनते हैं कि अब निवाडा जिसमें शायद से पचास हज़ार ही वोट काउंट किए गए थे, कई सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया कि सिर्फ पचास हज़ार वोट्स को काउंट करने में छः दिन क्यों लगा दिए। तो एक जो सबसे बड़ा रीज़न है कि हमारे यहाँ जो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, जो पूरे देश में कंडक्ट करता है। लेकिन यूएसए के अंदर ये है कि 50 स्टेटों के अंदर इलेक्शन कराने के लिए या वोटिंग कराने के लिए 50 अलग-अलग इंस्टीट्यूशन है। हर स्टेट का अपना एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन कह सकते हो आप। और जो सबसे बड़ा डिफरेंस है यूएसए में, एक लोग कहते हैं बाय पार्टी सिस्टम, जो हमारे यहाँ है मल्टी पार्टी सिस्टम, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारा भी एक तरीके से बाय पार्टी सिस्टम ही है लगभग, क्योंकि उधर सिर्फ दो पार्टी होती है, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक, रेड और ब्लू बोलते हैं। और रेड और ब्लू भी वो लोग इसलिए बोलते हैं क्योंकि जब कलर टीवी आया था तो ये दो कलर आसानी से डिस्टिंग्विश किए जा सकते थे, इसलिए उन्होंने रेड और ब्लू को आज भी रेड और ब्लू ही फॉलो करते हैं। लेकिन इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी आज भी दो पार्टीज ही होती है, एक जो पावर में आती है और एक जो अपोजिशन में आती है। हमारा मल्टी पार्टी सिस्टम है कि कोई भी अपनी पार्टी बना के खड़ा हो सकता है, इलेक्शन कंटेस्ट कर सकता है। लेकिन जो दूसरी सबसे बड़ी बात ये भी देखने को मिलती है कि एंड में हमें ये भी देखने को मिलता है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज मल्टी पार्टीज होती हैं वो भी या तो इस साइड चली जाती है या उस साइड चली जाती है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यूएसए के इलेक्शन में डेमोक्रेटिक के रीजन्स पे रिपब्लिकन्स कभी नहीं जाते, रिपब्लिकन के रीजन पे डेमोक्रेटिक कभी नहीं जानते, क्योंकि वो अच्छी तरह जानते हैं वोट बैंक। लेकिन इंडिया के अंदर हर एक नेता हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी पे अपना प्रचार करता है ये करने के लिए कि क्या पता वो जीत जाए, क्योंकि हमारे इलेक्टोरल्स के बेसिस पे काउंटिंग नहीं होती, हमारे एमपीज और कॉन्स्टिट्यूएंसीज के बेसिस पे काउंट काउंटिंग्स होती हैं। कि अगर इलेक्टोरल जैसे सिस्टम हमारे यहाँ होता तो फिर ये क्लियर है कि एक तो हमारा मल्टी पार्टी सिस्टम पे वो काम भी नहीं कर सकता ढंग से, और ये भी देखने को मिलता कि बहुत से रीजन्स जो है जहाँ पे बीजेपी बहुत वीक है, जैसे कि हम साउथ इंडिया की बात करें तो साउथ इंडियन के कई स्टेट्स में बीजेपी एक सीट भी नहीं निकाल पाती। तो अगर हम बात करें कुछ ऐसे रीजनल कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, जैसे बंगाल का एग्जांपल ले लिया, या फिर ऐसे कई स्टेट्स हैं जहाँ पे दूसरा वोट बैंक बहुत मजबूती से खड़ा रहता है, तो जो एक दो सीट्स निकलती भी है वो भी काउंटिंग में नहीं आती, तो ये एक बहुत बड़ा डिफेक्ट हो सकता था। अब यूएसए के अंदर ऐसे 538 इलेक्टोरल्स होते हैं जिसमें 270 जिसके आ गए वो जीत गया। अब हम देखते हैं कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव या बाकी चीज़ों में तो ट्रंप अभी भी आ गया और ट्रंप जीत रहा है, लेकिन Joe Biden प्रेसिडेंट में आगे बन गया, मतलब प्रेसिडेंट ऑलमोस्ट उसे डिक्लेयर कर दिया गया। तो जो रीज़न आता है वो ये है, आप ऐसे समझ सकते हैं आम भाषा में कि नरेंद्र मोदी चुनाव लड़े थे प्रधानमंत्री का, और प्रधानमंत्री और राज्य के एक साथ चुनाव हो रहे हैं कि हर राज्य में तो मोदी ने अपनी सरकार बना ली, लेकिन वो प्राइम मिनिस्टर केंद्र में अपनी सरकार नहीं बना पाए। तो आप कुछ इस तरीके से आम भाषा में समझ सकते हैं कि क्यों ट्रंप आगे चलने के बावजूद भी, क्योंकि उधर प्रेसिडेंट को एक वोट दिया जाता है, मतलब अमेरिका के इलेक्शन के एक ये अच्छा पॉइंट कह सकते हो कि अगर हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के आदमी को ये ये चॉइस दे दी जाए कि आप मोदी को प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहते हो या राहुल गांधी को, क्योंकि ये देखने को मिलता है कि आदमी अपने एमपी को चुनता है कि वो अच्छा काम करता है, उसने अच्छा काम किया इसलिए वो एमपी को चुनता है। लेकिन एमपी जिस पार्टी से बिलोंग करता है वो पार्टी अगर कारणवश नहीं आई या फिर वो जो है आपका जो एरिया है या फिर आप जिस कम्युनिटी को बिलोंग करते हो वो लोग कभी प्राइम मिनिस्टर को वोट नहीं देते, तरीके का नेग्लेक्शन देने देखने को मिलता है। कि इलेक्शन में एक बहुत अच्छा प्रोपोर्शन साइलेंट वोटर्स का देखने को मिला है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि साइलेंट वोटर्स, क्योंकि जो प्रोजेक्शंस किए गए थे वो ये था कि Joe Biden आराम से जीत जाएंगे। हाँ, Joe Biden जीत गया, लेकिन उसके बाद भी ये जो जीत थी ये बहुत ही टफ थी। मैं टफ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Donald Trump और Joe Biden के बीच में आज भी जो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो मैं होप करता हूँ आप लोग समझ गए हों कि यूएसए के इलेक्शन और इंडियन इलेक्शन से हमने कंपेयर करते हो कि यूएसए के इलेक्शन कैसे वर्क करता है। हालांकि यूएसए के इलेक्शन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, हालांकि मैंने सारी प्रोसेस आपको नहीं समझाई है, मैंने आपको एक सिंपल और सोबर वे में आपको बता दिया ऊपर ऊपर से कि एग्जैक्ट में इलेक्शन कैसे वर्क करता है यूएसए का और आप लोग कैसे चुनते हैं एक यूएसए का प्रेसिडेंट।